Hello everyone, welcome to exam forum. Exam forum के आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे विभिन्न देशों के प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उनकी मुद्रा और वहाँ की राजधानियाँ। यहाँ से आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाएं, दो से तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, चाहे बैंक का एग्ज़ाम हो या फिर एसएससी हो या रेलवे जेई एनटीपीसी हो। जैसे अभी पिछली बार जो एएलपी और ग्रुप डी का एग्ज़ाम हुआ उसमें हर शिफ्ट में दो से तीन क्वेश्चन जरूर पूछे गए हैं, आप पेपर उठा के देख सकते हैं। तो इसमें हम डिटेल में बात करेंगे सभी देशों के प्रधानमंत्री और उनके राष्ट्रपति, वहाँ की मुद्रा क्या है, उनकी राजधानियाँ क्या है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वर्तमान में जो टोटल देश हैं वो हैं 200 प्लस, लेकिन आपको 200 प्लस देशों के बारे में नहीं याद रखना, आपको सिर्फ और सिर्फ 40 से 50 देशों की राजधानियाँ, उनकी करेंसी और उनके प्राइम मिनिस्टर या फिर प्रेसिडेंट का नाम याद रखना। वो कौन से देश हैं? वो देश जो रिसेंट में न्यूज़ में रहे, जैसे अभी बांग्लादेश में बम धमाका हुआ है और एक अफ्रीका महाद्वीप का देश है जिसका नाम है मोजाम्बिक, मोजाम्बिक में इडाई साइक्लोन आया, या फिर वो देश जहाँ के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति भारत देश को रिसेंट में आए हुए हैं, या फिर वो देश जहाँ पे भारत के प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति रिसेंट में गए हुए हैं। इसी प्रकार के देशों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। मेनली वो देश जो कि रिसेंट में न्यूज़ में रहते हैं। और कुछ कॉमन देश हैं जैसे ब्राज़ील हुआ, अमेरिका हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, जर्मनी हुआ, पाकिस्तान हुआ, अफगानिस्तान हुआ, इन सभी देशों के बारे में तो पता होना ही चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। इसमें हम तीन पार्ट में वीडियो कवर करेंगे। ये इसका पार्ट वन है और इसमें जो टोटल देश हम कवर करेंगे 15 से 20 देश कवर करेंगे। इसी प्रकार तीन पार्ट में आपको 50 से 60 देशों के बारे में कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो यानी कि पार्ट वन। पहला क्वेश्चन है, चीन के राष्ट्रपति कौन है? चीन के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं उनका नाम है शी जिनपिंग, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी, चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। और एक क्वेश्चन और पूछा गया था पिछले साल एग्जाम में यूपी पीसीएस के कि चीन के जो राष्ट्रपति हैं उनका कार्यकाल कितना होता है, तो इनका कार्यकाल होता है अनंत काल, यानी कि शी जिनपिंग जब तक चाहें ये अपने पद पे बने रह सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है बी, शी जिनपिंग। दूसरा क्वेश्चन, चीन की मुद्रा है रेननबी और युआन। जैसे भारत में जो मुद्रा चलती है उसका नाम है रुपया और उसकी जो छोटी यूनिट है उसका नाम है पैसा। उसी प्रकार चीन में रेननबी और युआन है। चीन की राजधानी है बीजिंग। और एक क्वेश्चन और हर वीडियो हर क्वेश्चन से, वो क्वेश्चन क्या है कि वो देश किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है, तो चीन एशिया महाद्वीप का एक देश है। तो इस प्रकार से चार क्वेश्चन आपके तैयार हो गए। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, एशिया महाद्वीप का देश है, इसकी राजधानी बीजिंग है और यहाँ की मुद्रा रेननबी और युआन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, जापान के प्रधानमंत्री कौन हैं? तो जापान के प्रधानमंत्री हैं वर्तमान में शिंजो एबे, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। इसके अलावा एक क्वेश्चन और जापान से आपको याद रखना, अभी अभी 1 मई 2019 को जापान के नए एम्परर बने हैं जिनका नाम है नरहितो। तो जापान के जो नए सम्राट बने हैं उनका नाम है नरहितो। जापान देश की मुद्रा है जापानीज एन, जापान की राजधानी है टोक्यो और जापान के प्रधानमंत्री शिंजो एबे। जापान जो देश है ये एशिया महाद्वीप का देश है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री कौन है? तो न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा आर्डेन। और न्यूजीलैंड देश बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा क्योंकि यहाँ पे एक मस्जिद पर बम धमाके हो गए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी, जेसिंडा आर्डेन। न्यूजीलैंड की जो मुद्रा है उसका नाम है न्यूजीलैंड डॉलर और यहाँ की राजधानी है वेलिंगटन। तो इतने क्वेश्चन आपको न्यूजीलैंड से याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, फ्रांस के राष्ट्रपति कौन हैं? तो फ्रांस के वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है इमानुअल मैक्रोन, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। अब आपको फ्रांस से दो तीन क्वेश्चन पता होना चाहिए। फ्रांस जो है ये यूरोप महाद्वीप का देश है और फ्रांस की जो मुद्रा है उसका नाम है यूरो और फ्रांस की राजधानी है पेरिस और पेरिस में तीन चार संस्थाओं के हेडक्वार्टर हैं। कौन कौन सी संस्थाएं? पहला यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है, OECD जिसका पूरा नाम है organisation for economic cooperation and development, इसका भी मुख्यालय फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का भी मुख्यालय पेरिस में है और एक और संस्था है जिसका नाम है इंटरपोल। इंटरपोल का मुख्यालय फ्रांस के शहर लियोन में। तो इतनी संस्थाओं को भी आपको फ्रांस से याद रखना है। और फ्रांस जो देश है ये यूरोप महाद्वीप का देश है, इसके राष्ट्रपति हैं इमानुअल मैक्रोन और यहाँ की मुद्रा है यूरो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, सऊदी अरब के युवराज कौन है? यानी कि सऊदी अरब के प्रिंस का नाम क्या है? तो इनका नाम है मोहम्मद बिन सलमान। ये दो महीना पहले भारत की यात्रा पे भी आए हुए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। सऊदी अरेबिया जो देश है मिडिल ईस्ट का देश है, इसकी राजधानी है रियाद और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है सऊदी रियाल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, जर्मनी की चांसलर कौन है? तो जर्मनी की चांसलर हैं एंजेला मर्कल, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। जर्मनी जो देश है ये यूरोप महाद्वीप का देश है, इसकी मुद्रा है यूरो और यहाँ की जो राजधानी है वो है बर्लिन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, पाकिस्तान के राष्ट्रपति कौन हैं? तो पाकिस्तान के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है आरिफ अलवी और पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है इमरान खान। तो जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाए उसका आंसर देना होगा। पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान। इमरान खान की पार्टी का नाम है पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है पीटीआई।
ये हैं आरिफ अलवी, ये हैं इमरान खान। पाकिस्तान जो देश है ये, ये एशिया महाद्वीप का देश है। पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद और पाकिस्तान में जो मुद्रा चलती है उसका नाम है पाकिस्तानी रुपया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, इजराइल के प्रधानमंत्री कौन हैं? तो इजराइल के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है बेंजामिन नेतन्याहू। ये इजराइल के पांचवी बार प्रधानमंत्री अभी-अभी चुने गए हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, बेंजामिन नेतन्याहू। इजराइल जो देश है ये मिडिल ईस्ट का देश है और इसकी राजधानी है जेरूसलेम और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है इजरायली न्यू शकील। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? तो बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है शेख हसीना। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, बांग्लादेश भी एशिया महाद्वीप का देश है और भारत का पड़ोसी देश है। एक क्वेश्चन और यहाँ से आपको याद रखना, अभी एग्जाम हुआ था उत्तर प्रदेश में पाँच छः महीना पहले यूपी पीसीएल का, तो उसमें क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो शेख हसीना है इनकी पार्टी का क्या नाम है? तो शेख हसीना की पार्टी का नाम है आवामी लीग, ये भी आपको याद रखना है। और बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, बांग्लादेश की मुद्रा है टका। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, म्यांमार के राष्ट्रपति कौन है? तो म्यांमार के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है विन मिंट। ये क्वेश्चन पूछा गया था यूपी में एक एग्जाम हुआ था पिछले साल यूपी ट्रिपल एस सी ग्राम विकास अधिकारी का, उसी में क्वेश्चन पूछा गया था कि म्यांमार के राष्ट्रपति कौन है? तो इनका नाम है विन मिंट। और म्यांमार देश बहुत ज़्यादा न्यूज़ में पिछले दो तीन साल से, क्यों? क्योंकि यहाँ रोहिंग्या, रोहिंग्या एक प्रांत है, वहाँ पे मुसलमानों का कत्ले आम हो रहा है, उस इसीलिए म्यांमार देश बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। तो आपको याद रखना है म्यांमार के राष्ट्रपति हैं विन मिंट। ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये हैं विन मिंट। लेकिन यहाँ से एक और जो सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है वो पूछा जाता है म्यांमार देश की स्टेट काउंसलर। तो म्यांमार देश की जो स्टेट काउंसलर हैं उनका नाम है आंग सैन सू की। ये जो साइड में बैठी हुई हैं ये हैं म्यांमार देश की काउंसलर आंग सान सू की। तो ये भी आपको याद रखना है। यहाँ से दो क्वेश्चन, म्यांमार देश के राष्ट्रपति विन मिंट, म्यांमार देश की state counsellor Aung San Suu Kyi. इन्हीं की वजह से म्यांमार देश में मुसलमानों का कत्ले आम हो रहा है, इसीलिए ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। म्यांमार भी एशिया महाद्वीप का देश है, इसकी राजधानी है नयपैदा और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है कैट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मालदीव के राष्ट्रपति कौन है? तो मालदीव जो भारत का एक पड़ोसी देश है, हिंद महासागर में स्थित एशिया का एक देश है, इसके वर्तमान में राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोले। यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, म्यांमार देश की राजधानी है माले और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है रुपीहा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, मॉरिशस के प्रधानमंत्री कौन हैं? तो मॉरिशस के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है प्रवीण जगन्नाथ। और प्रवीण जगन्नाथ 2019 का जो भारत में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था उसके मुख्य अतिथि भी थे, जो कि वाराणसी उत्तर प्रदेश में मनाया गया था। तो मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण जगन्नाथ हैं और ये हिंद महासागर में स्थित अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। इसकी राजधानी है पोर्ट लुइस और मॉरिशस की जो मुद्रा है उसका नाम है मॉरिशस रूपी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, कनाडा के राष्ट्रपति कौन हैं? तो कनाडा के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है जस्टिन ट्रूडो, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। कनाडा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का देश है और कनाडा की राजधानी है ओंटारियो। कनाडा देश की राजधानी है ओटा सॉरी ओटावा। ओटावा कनाडा की राजधानी है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति कौन हैं? तो दक्षिण कोरिया के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है मून जाई इन, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, मून जाई इन। ये जो आप चित्र में देख रहे हैं ये है मून जाई इन, जो कि दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति हैं। लेकिन ये जो बगल में आपको दिख रहे हैं ये हैं उत्तर कोरिया के तानाशाह, जिनका नाम है Jim Yang Un, Jim Kong, Jim sorry Kim Yong, Kim Jong Un. ये दोनों नाम आपको याद रखना है। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जाई इन और उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन, तो ये दो नाम आपको याद रखना है। दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल और उत्तरी कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग, और इन दोनों देशों की जो मुद्रा है उसका नाम है won, V W O N won. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? तो दक्षिण अफ्रीका के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं उनका नाम है सीरिल रामाफोसा, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। दक्षिण अफ्रीका की राजधानियां तीन हैं और तीनों कैसे पूछा जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है कि दक्षिण अफ्रीका की लेजिस्लेटिव राजधानी क्या है, तो ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको तीनों राजधानियां याद रखना है। दक्षिण अफ्रीका की एग्जीक्यूटिव राजधानी है प्रिटोरिया, जुडिशियल राजधानी है ब्लोमफोंटेन और लेजिस्लेटिव राजधानी केप टाउन, और साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका की जो मुद्रा है उसका नाम है साउथ अफ्रीकन रैंड। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखना है। और दक्षिण अफ्रीका जो देश है ये अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। जो सिरिल रामाफोसा हैं ये 2019 की जो रिपब्लिक डे परेड हुई थी दिल्ली में उसके मुख्य अतिथि भी थे। तो ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगले से हम, अगले से वीडियो में हम जो क्वेश्चन कवर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में हम टोटल 25 देशों की मुद्राएं, उनकी राजधानियां और उनके राष्ट्रपति और प्राइम मिनिस्टर पढ़ेंगे। तो अब आपके लिए क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, पाकिस्तान के राष्ट्रपति कौन है? तो इसका जो सही आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना होगा।
तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ शेयर कर दीजिए। और अगर अभी तक हमारा चैनल Exam Forum अकेडमी को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। So finally thanks for watching and good luck for your exam.